पाकिस्तानी मुलहेद जहां जहां पर लोग उर्दू हिंदी बोलते हैं पाकिस्तान में हिंदुस्तान में बंगलादेश, अफगानस्तान, निपाल, भुटान, चाइन, जिपान, सबको मेरी नेक शुब काम नाएं इसी तरह का एक खलील लुल रह्मान साहिब की तरह के पाकिस्तान में ये रले मिले, दो नंबर किसम के मोलवी बहुत सारे भरे में हैं, तो उसी तरह का एक हमारा ये बंदा है जिसका नाम है अनसार अबासी, एक जमाने में ये एक अच्छा रिपोर्टर होता था, यानि एक लिहाज से आप कह सकते हैं कि एक इन्वेस्टिगेटिव जेनलिस्ट होता था, लेकिन जैसा कि पाकिस्तान में आप हो और आप कॉमन सेंस के साथ कैसे रह सकते हो, तो ये बंदा, ये है अन ट्वीट कर दी, जहां पे एक और पाकिस्तान के टीवी पे, पी टीवी पे, बस एक एक सरसाइस कर रही है, डंबेल्स के साथ, स्ट्रेचिंग कर रही है, उसने लेग्डिंग स्पैनिंग में जो एक नॉर्मल गियर होता, जब आप वर्क आउट करते हैं, अब ये तो कहें ने इनकों पर क्रिटिसाइस किया, उनमें से एक हमारे फवाद चोधरी साहिब है, मुझे पता, आप इंडियन उनको पसंद नहीं करते हैं, लेकिन हमारे लिए तो ठीक है, क्योंकि वो डॉग्माटिक उनका स्टांस इसलाम के उपर नहीं है, थोड़ी लिबरल बात करते ह लिबरेटिट सोच है उनकी, तो उनने इनके उपर क्रिटिसाइस किया, उनने का भाई, अगर आप इसको देख के भी हौर नहीं हो जाते हैं, तो आपको ना किसी साइकाइटरिस की जूरता है, तो ये हरकते हैं मत मारे अंसार अबासी साहब, लेकिन हमारे जैसे पाकिस्ता अंसार अबासी, वी तो इस तरह लिखते हैं, जासर पूरी दुनिया, सारा पाकिस्ता नहीं कवाज में सपोर्ट कर रहा था, ये पंद्रा बीस हजार तक ये ट्रेंड चला था, लेकिन फिर उसके बाद ये ट्रेंड हट किया, तो ये ठरकी लोग अंसार अबासी के सपोर् अपना पेगाम जादा से जादा लोगों तक पुंचा सको